हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के आज एक और नई वीडियो में आपके साथ। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे UP Board 2024 का जो हिंदी का पेपर हुआ है उसकी आंसर की के बारे में। तो दोस्तों आज 22 फरवरी 2024 को जो हिंदी का पेपर हुआ उसका कोड देख सकते हैं 801 HD। इस पेपर की आंसर की के बारे में हम आज बात करेंगे। तो दोस्तों वो आंसर की क्या है वो देखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब देखते हैं इसमें क्या क्या था दोस्तों, क्या कौन सा आंसर किस ऑप्शन का था। ठीक है, उसकी बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपका आ चुका है, वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ निबंधकार, आलोचक एवं इतिहासकार के रूप में जाने जाते हैं। तो ऐसे कौन से कवि हैं वो आप लोगों ने क्या टिक करा है वो आप देख सकते हैं। और इसका सही आंसर क्या होगा, वो सही आंसर है दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसका सही आंसर होगा Acharya Ramchandra Shukla, option number C पहले का आंसर सही है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखा चित्र है। तो महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखा चित्र है दोस्तों अतीत के चलचित्र। कौन सा है? अतीत के चलचित्र, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, कोणार्क के रचनाकार हैं। तो कोणार्क के रचनाकार दोस्तों कौन हैं वो आप लोग देख सकते हैं, ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे। तो कोणार्क के रचनाकार कौन से हैं, वो वो हैं दोस्तों जयशंकर प्रसाद। कोणार्क के रचनाकार कौन हैं दोस्तों? कोणार्क के रचनाकार दोस्तों जगदीश जगदीश माथुर हैं। कौन है? जगदीश माथुर। जयशंकर प्रसाद नहीं है दोस्तों, सॉरी, जगदीश माथुर हैं। कौन है? जगदीश माथुर हैं कोणार्क के रचनाकार। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चलो चांद पर चलें के रचनाकार हैं। चलो चांद पर चलें के रचनाकार हैं। तो चलो चांद पर चलें के रचनाकार हैं दोस्तों जयप्रकाश भारती। और क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, जयप्रकाश भारती। ठीक है, अगले क्वेश्चन पाँच की तरफ चलते हैं। तूफानों के बीच रचना की विद्या है। तूफानों के बीच रचना की विधा है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर डी रिपोर्ताज। ठीक है, ये option number D question number पाँच का राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केशव दास किस काल के कवि थे? तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आपने कौन सा आंसर लगाया है इसका, और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर छः का, केशव दास किस काल के कवि हैं? केशव दास दोस्तों रीति काल के कवि हैं। केशव दास किस काल के कवि हैं? केशव दास रीति काल के कवि हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत भारती, भारत भारती के रचनाकार हैं। भारत भारती के रचनाकार दोस्तों मैथिली शरण गुप्त जी हैं। ऑप्शन नंबर सात का ए, ऑप्शन नंबर सात का ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
आठवां क्वेश्चन है, भारतेंदु युग की समयावधि है। तो भारतेंदु युग की समयावधि दोस्तों इसमें option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, कितनी है दोस्तों? अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ। तो ये होगी तुम्हारी किन की? भारतेंदु युग की समयावधि। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया बी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। इसमें क्या सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है, मतलब पूछा क्या गया है दोस्तों वो आपको देखना नहीं पूछा गया है। ठीक है, इसमें से तीन तो सुमित्रा नंदन पंत की हैं और एक नहीं है। नहीं कौन सी है दोस्तों? ये है कामायनी। कामायनी सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कामायनी। ठीक है दोस्तों, अगली बार अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है नंबर दस। दस में रीति काव्य धारा के कवि हैं। रीति मुक्त काव्य धारा के कवि, तो रीति मुक्त काव्य धारा के कवि दोस्तों कौन है? घनानंद। तो घनानंद देख लो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर है दोस्तों ऑप्शन डी, दस का डी आंसर हो गया इसका राइट आंसर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों? रस पूछा गया है। तो इसमें देखते हैं, हाँ रघुनंदन प्रेम परीते तुम बिन जियत बहुत दिन बीते, उपयुक्त पंक्ति में प्रयुक्त रस है। तो दोस्तों इसमें करुण रस है। कौन सा रस है? करुण रस। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ज्यों अखियों सब देखई आंखें न देखई जाए, उपयुक्त में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों इसमें कौन सा अलंकार है? इसमें रूपक अलंकार है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आप लोग अपने आंसर बताएं कमेंट में कितने आपके सही गए हैं। ठीक है बच्चों, तो अब देखते हैं और इसी तरह जुड़े रहिए। इसी हम हर पेपर की आंसर की इसी तरह आपको सबसे पहले प्रोवाइड करा दें करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है सोर सोरठा छंद के पहले एवं तीसरे चरण में मात्राएं होती हैं। तो सोर सोरठा छंद के पहले एवं तीसरे चरण में मात्राएं ग्यारह ग्यारह होती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों वो देख सकते हैं आप लोग, स्क्रीन पे आ चुका है। अगला चौदहवां क्वेश्चन है बच्चों, सुगम शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो उपसर्ग कौन सा है दोस्तों? सु। कौन सा है उपसर्ग? उपसर्ग है सु। तो सु ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नवरत्न में समास है। नवरत्न में दोस्तों कौन सा समास है? तो नवरत्न में समास है आपका कौन सा? गिनती आ रही है नवरत्न, नौ रत्न, तो मतलब दिंगु समास।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी द्विगु समास। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं पूछा है, ठीक है। तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द देखो भू होता है, धरा होता है, वसुधा होता है और प्रसून नहीं होता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है तुम्हारा सत्रहवां। तो अगला क्वेश्चन सत्रहवां कौन सा है? त्वाम शब्द में विभक्ति एक वचन, विभक्ति एवं वचन है, तो ये है तुम्हारा द्वितीय विभक्ति एक वचन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है? अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद कितने होते हैं? तो दोस्तों ये सिंपल क्वेश्चन, अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। ये हो गया ऑप्शन नंबर बी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृतवाच्य में प्रधानता होती है। तो दोस्तों कृतवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है और क्रम कर्म वो कृतवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है, ठीक है। और कर्मवाच्य में किसकी होती है? कर्म की प्रधानता होती है, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिनके अलग अलग रूप वाक्यों में मिलते हैं वे पद कहलाते हैं। तो दोस्तों वे कहलाते हैं विकारी पद। क्या होते हैं वे? विकारी पद कहलाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमने ये बीस क्वेश्चनों को आपको बता दिया है, आप अपने क्वेश्चन चेक करके देख सकते हैं आपके कितने आंसर सही हैं और कितने आंसर गलत हैं, ठीक है। तो दोस्तों वो आप कमेंट सेशन में कमेंट करके बताएं और बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।